बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं महरीन सिब्तैन। देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। शान ने मुझे Showbiz में नहीं आने दिया, मुझे Modeling नहीं करने दी, मुझे इजाज़त ही नहीं दी, अपनी बेटी को क्यों दे दी? ये वो जुमले हैं जो शान की बहन ने, वो बहन जिसने शान को आ, माँ बन के पाला, उनके थे। फिर उन्होंने उसी इंटरव्यू के दौरान एक मुबहम से अंदाज में एक ऐसी बात कही कि लोग हैरान हो गए। लोगों ने कहा, क्या शान का सलूक भी अपने घर वालों के साथ वैसा ही है जैसा फैसल कुरैशी का अपनी वालदा के साथ था? <clears throat> आपको याद होगा कि फैसल कुरैशी की वालदा का एक इंटरव्यू सामने आता है जिसमें वो ये कहती हैं कि मैंने अपने बेटे के लिए बड़ी मन्नतें दुआएं की, मैंने उसको Showbiz की इंडस्ट्री में लाया, मुतारिफ़ कराया, उसके लिए बहुत कुछ किया, लेकिन उसने मुझे इग्नोर कर दिया। ये जब वीडियो वायरल हुई थी उसके बाद लोगों ने बहुत ज़्यादा लान तान की फैसल कुरैशी को। लोगों के लिए एक रोल मॉडल बने हुए थे, एक सिंबल था, मॉर्निंग शो में आते थे, लोग उनको पसंद करते थे, तो लोगों ने बहुत बुरा भला कहा। जिसके बाद उनकी वालदा जो है वो सामने आई, उन्होंने कहा कि सियाको सबाक से हटकर मेरे इंटरव्यू को पेश किया गया और उसमें से मैंने जो बात कही वो इस अंदाज में नहीं थी। आज एक दफ़ा फिर से एक ऐसा ही इंटरव्यू सामने आया है जिसमें उनकी कही हुई बात को गालबन सियाको सबाक से हटाकर, बल्कि यकीनन सियाको सबाक से हटाकर पेश किया जा रहा है। उन्होंने जो बात की कि मैं Modeling करना चाहती थी, मुझे Modeling नहीं करनी थी, लेकिन अपनी बेटी को करने दी, मैं नहीं जानती कि उसको क्यों इजाज़त और कैसे इजाज़त दी। फिर उन्होंने ये भी कहा कि जो लोग इस फील्ड में आते हैं और उन्हें कामयाबी मिलती है, उनको चाहिए कि वो अपने घर वालों को कभी ना भूलें, क्योंकि घर वाले हैं तो सब कुछ है। <clears throat> अब ये पूरी कहानी क्या थी, मैंने कहा इससे पहले कि लोग जो है इसके ऊपर भी पूरी वीडियोस बनाएं और फिर बात करें कि शान जो है उसका रवैया अपने घर वालों के साथ बहुत बुरा है, एक बहुत ही बुरा इंसान है, तो उसकी असल हकीकत भी आपको बता देती हूँ। कहाँ पर आप सुन सकते हैं कि क्या ज़्यादती उनकी तरफ से हुई अपने घर वालों के साथ या अपनी बहन के साथ, और क्या वो बात थी जो उनकी बहन बता रही थी, लेकिन लोगों ने उसको सियाको सबाक से हटकर जिस तरह पेश किया तो वो बात कुछ और ही लगने लगी। <clears throat> Pakistani film star हैं शान और रियाज शाहिद के बेटे हैं, उनकी बहन है ZarqaShahid, और इनकी वालदा जो है पाकिस्तान FilmIndustry का एक बहुत बड़ा नाम और एक ऐसी खातून जिन्होंने अपने शौहर को बड़ी ही जवानी में खो दिया और क्रिश्चियन मज़हब से उन्होंने दीन इस्लाम को एक्सेप्ट किया। उसके बाद उनकी शादी होती है और इस शादी के बाद वो Showbiz इंडस्ट्री को छोड़ देती हैं, लेकिन अभी शान बहुत छोटे ही होते हैं कि उनके वालिद का इंतकाल हो जाता है और उनकी वालदा को दोबारा से मजबूरन इस फील्ड में वापस आना पड़ता है। और जब वो इस फील्ड में वापस आती हैं तो कोई कुदरत की तरफ से उनकी एक के बाद एक फिल्म जो है वो कामयाबी से हमकिनार होती है। यूँ वो अपनी ज़िंदगी के पहिए को आगे बढ़ाने में कामयाब हो जाती हैं। अपने बड़े बेटे को बाहर पढ़ने भेजती हैं, बाद में शान भी बाहर जाते हैं। उसके बाद शान जो है वो बुलंदी से अपने करियर का आगाज़ करते हैं और बुलंदी जो फिल्म है उनकी रीमा के साथ बड़ी हिट होती है। और उसके बाद पै दर पै बहुत सी फिल्में, मजाजन और साइमा के साथ उनकी जोड़ी और रीमा के साथ उनकी जोड़ी और निकाह जो है वो फिल्म तो बहुत ही सुपर डुपर हिट हुई थी, जिसमें बहुत ही ज़बरदस्त कहानी थी। मैं समझती हूँ कि आप लोग को देखनी चाहिए। एक घरेलू स्टोरी थी, एक मियाँ बीवी के दरमियान किस तरह का रिलेशनशिप, किस तरह से बच्चों के ऊपर उसका इफेक्ट होता है, और ये तमाम चीज़ें। <clears throat> तो बहुत ही ज़बरदस्त फिल्में की और उसके बाद पंजाबी फिल्म भी बहुत अच्छी की और उसके बाद बहुत ही ऐसी कुछ फिल्म्स में काम किया जिसमें उनकी पर्सनालिटी ही टोटली डिफरेंट थी। बाहर से पढ़कर आए और आने के बाद पाकिस्तान में फिल्मों में काम किया और इंतहाई खूबसूरत थे, इनको बाहर से ऑफ़र हुई, लेकिन इन्होंने एक बड़ी कहना चाहिए कि एक ऐसा जुमला बोला जिसे हिस्टोरिकल जुमला मैं कहूँगी कि जब वो लोग इधर आकर काम करेंगे तो फिर मैं भी वहाँ जाकर काम करूँगा। और ऐसा हो नहीं सकता कि शान को ऑफ़र ना हुई हो, क्योंकि शान एक बड़े ज़बरदस्त एक्टर थे और हैं। एनीवे <clears throat> अब इनकी बहन के इंटरव्यू की तरफ तो आती हूँ, लेकिन शान का एक कंट्रोवर्सी मुझे याद आ गई अभी बात करते करते, मैंने कहा वो भी आपको याद दिलाती चलो। एक खातून थी पिछले दिनों, मैंने इस पर वीडियो भी की थी, मेरी शान से बात भी हुई थी, तो उन्होंने मुझे बताया था कि किस कदर झूठा प्रोपेगेंडा किया जा रहा है और मैं इसके खिलाफ केस भी करूंगा। और फिर उन्होंने कुछ बातें शेयर की जो वाकईतन समझ नहीं आ रहा था कि वो खातून जो है उनको किसने लॉन्च किया था। वो खातून जो है उसने आकर कहा कि मैं तो शान के बच्चे की माँ हूँ, बल्कि एक नहीं दर्जन भर बच्चों की माँ हूँ। मुझे जो है वो यूँ बांध के रखा गया था, मुझे छुपा के रखा गया था, मेरे बच्चे के साथ जो है नौकरों वाला सलूक किया गया, अब मुझे घर से निकाल दिया गया, अब मैं चुप नहीं रहूँगी। और उन्होंने बहुत सारे लोगों को इंटरव्यूज़ दिए और उन लोगों ने वो इंटरव्यूज़ जो है वो बड़े शेयर किए, बड़ी वायरल हुई थी ये सब स्टोरी। लेकिन बाद में जब उसको हमने पूरा स्टडी किया तो वो नज़र आ रहा था कि ये खातून जो है या तो शोहरत की भूखी थी और कुछ लोग इनके इर्द गिर्द जो दिखाई दिए वो लग रहे थे कि कुछ हासिदीन में से भी हो सकते थे। अलबत्ता ना उसके पास कोई प्रूफ था और ना वो उसको कुछ साबित कर सकी और वो चीज़ जो है वो फिर किस्सा पारी ना हो गया। लेकिन अब बात करते हैं शान के बारे में, जो उनकी बहन ने इंटरव्यू दिया वो दरअसल था क्या। ZarqaShahid जो है वो अपने भाई के बारे में बताती हैं कि आ, मेरे वालिद की चूँकि बहुत ही आ, हम छोटे थे तो इंतकाल हो गया था, और इनकी वालदा जो है मैं आपको बताऊं कि वो बाहर के बाहर के मुल्क भी उनको कई दफ़ा जाना पड़ा और आ, उनको वीडियोस रिकॉर्ड करनी पड़ती थी, काफ़ी काफ़ी घंटे वो घर नहीं होती थी, उनकी लाइफ बड़ी टफ थी। तो ऐसे में ZarqaShahid जो है वो घर की बड़ी थी, बड़ी बेटी थी और वो अपने भाई छोटे को शान को संभालती थी। तो वो कहती हैं कि मैंने शान की परवरिश जो है उसमें मैंने बड़ा अहम किरदार अदा किया। हमारे वालिद बचपन में इंतकाल कर गए थे और मैंने इसको माँ बन के पाला। फिर उसके बाद वो कहती हैं <clears throat> कि मैं जवानी जो थी उसमें मुझे कई दफ़ा Modeling के लिए कहा जाता था, मुझे बड़ा शौक़ भी था, लेकिन वो कहती हैं कि मेरे भाई शान ने मुझे कभी Modeling नहीं करने दी, कभी इजाज़त नहीं दी। उसने कहा कि घर की औरतें जो है वो इस फील्ड में नहीं आएंगी। तो वहाँ पर उनसे सवाल किया गया कि फिर उनकी अपनी बेटी जो है वो इस फील्ड में आई, Modeling में, फिल्म में, उसको लॉन्च भी कर रहे हैं, तो ये क्या बात हुई? ये तो खुला तजाद है कि अपने घर की औरतों में तो फिर बेटियां भी शामिल होती हैं, बीवी भी शामिल होती है, बहन भी शामिल होती है। तो उन्होंने कहा ये बात तो मैं अब नहीं कुछ इस पर कह सकती क्योंकि हमें इजाज़त नहीं थी। वो कहते थे कि ख़ानदान की लड़कियां Showbiz में नहीं आएंगी, सख्त इसके मुखालिफ थे और जब भी कोई बात होती थी तो वो सख्त नाराज़ हो जाते थे और वो कहते थे कि आराम से घर में बैठो। वो कहती हैं मुझे ड्रामों में काम करने का शौक़ नहीं था, लेकिन कई दफ़ा अपॉर्चुनिटीज़ आई और मुझे कहा गया तो इन्होंने सख्ती से मना कर दिया, यहाँ तक कि Modeling के लिए जिसका मुझे शौक़ भी था, वो कहती हैं कि बिल्कुल इजाज़त नहीं दी। फिर वो कहती हैं कि वक्त के साथ इंसान के रवैयों में तब्दीली आ जाती है, बदलाव आता है, सोच में बदलाव आता है, तो शायद इसलिए, लेकिन बेहतर वही बता सकते हैं कि वो चीज़ जिसके लिए वो हमें मना करते थे अपनी बेटी के लिए, उसी बात के लिए वो कैसे राज़ी हुए। अच्छा, उसके बाद वो कहती हैं <clears throat> कि मुझे फिल्म में काम करने का शौक़ नहीं था, लेकिन आ, मुझे जब ऑफर्स आई तो मुझे सख्ती से मना कर दिया गया। मैं हैरान हूँ कि उनकी सोच में तब्दीली कैसे आई। फिर वो कहती कि मुझे इस बात पर अलबत्ता खुशी है कि उनकी सोच में तब्दीली आई। अच्छा, इस वक्त उनकी बहन जो एक फिल्म प्रोड्यूस कर रही है, गालिबन वो आ, नाम मुझे उसका जहन से उतर गया, लाहौर तक कुछ इस तरह से मूवी का नाम है, और उसमें उनका अपना बेटा जो है वो उसको लॉन्च कर रही है, तो वो उसके बारे में भी बता रही थी। <clears throat> फिर वो ये कहती हैं कि शान जो है उनको अपने घर वालों के साथ रहना बहुत पसंद है, सबसे ज़्यादा खुशी उनको अपने घर वालों के साथ होती है, अपनी बहन के साथ, माँ के साथ, बेटी के साथ, बीवी के साथ। शान के बारे में आपको बताऊं कि शान जब फिल्म बुलंदी कर रहे थे तो उन दिनों और उसके बाद जब बहुत सी फिल्म में वो रीमा के साथ आए तो इनका रीमा के साथ अफेयर बहुत मशहूर हुआ था। बाद में शान ने एक दफ़ा जब ये बाहर चले गए थे और वापस आए थे, उन्होंने इस बात को इकरार भी किया कि हाँ एक वक्त था, और फिर उन्होंने इस बात का गिला भी किया कि गालिबन उनको धोखा हुआ या धोखा मिला या शायद उनके साथ इंसाफ नहीं हुआ या जो भी हुआ, लेकिन उन्होंने अपने इस मोहब्बत के बारे में इकरार भी किया। शान की एक जोड़ी साइमा के साथ भी बनी, तब भी लोग कहते थे कि शायद वो साइमा से शादी कर लेंगे, लेकिन साइमा जो है उनकी शादी जो है सैयद नूर साहब के साथ होती है और उनकी मोहब्बत के किस्से बड़े देर से मशहूर थे और फाइनली पता लगता है कि वाक़ईतन उन्होंने उनसे शादी कर ली। अब जनाब होता क्या है कि <clears throat> शान की बहन ने एक और बात कही जिसको लोगों ने फिर इस अंदाज में पोर्ट्रे किया कि वो कह रही हैं कि जब आपके घर वाले जो है आपके साथ एक ऐसे वक्त में खड़े होते हैं जब आप अपनी इंडस्ट्री में फ्लरिश कर रहे हैं, जिस तरह उन्होंने बताया कि शान को जब इंडस्ट्री में लॉन्च किया गया, उनकी वालदा की बड़ी ख्वाहिश थी कि शान जो है इस इंडस्ट्री में आए और उनको एक बड़ा हीरो बन के देखना चाहती थी। हम पहली फिल्म के सेट पर वहाँ पहुँचे, हम बड़े घबराए हुए भी थे, लेकिन शान को अल्लाह ने बड़ी कामयाबियाँ दी। वो अपनी माँ से बहुत मोहब्बत करते थे। फिर उन्होंने कहा कि वो मुझसे भी बहुत मोहब्बत करते थे। पहले मैंने शान को माँ बन के पाला और बाद में शान ने हमें बाप बन के संभाला। इस जुमले का मतलब ये है कि शान जो है एक अच्छे बेटे साबित हुए, और ये वो खुद कहती हैं कि वो एक अच्छे बेटे थे, एक अच्छे भाई हैं, एक अच्छे इंसान हैं। तो ये कहकर उन्होंने एक जगह बताने के लिए ये बात कही कि जिन लोगों को कभी कामयाबी ज़िंदगी में मिल जाती है तो उन्हें उन लोगों को भूलना नहीं चाहिए जो कभी उनके साथ खड़े हुए होते हैं, जो उनके रिश्तेदार हैं, जो उनके अपने हैं। उन्होंने एक जनरल बात की थी, लेकिन लोगों ने, मैंने देखा कि इस बात को उठाया और बाकी बातें भुला दी, जहाँ पर उन्होंने कहा कि वो एक अच्छे भाई हैं, उन्होंने बाप बन के पाला और ये तमाम बातें तो भुला दी, लेकिन वो बात जो है उसको उठा ली, क्योंकि हमारे यहाँ एक है मीडिया पर प्रोपेगेंडा तो करना ही होता है। एनीवेज, <clears throat> ये असल कहानी थी, असल क्रक था, असल इंटरव्यू था। मैंने कहा आपके साथ शेयर करूँ। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।